द्वितीयः पाठः, दूसरा पाठ, Swarnkakah सुनहला कौवा। प्रस्तुत पाठ श्री पद्म शास्त्री द्वारा रचित विश्वकथा शतकम नामक कथा संग्रह से लिया गया है, जिसमें विभिन्न देशों की सौ लोक कथाओं का संग्रह है। यह वर्मा देश की एक श्रेष्ठ कथा है, जिसमें लोभ और उसके दुष्परिणाम के साथ साथ त्याग और उसके सुपरिणाम का वर्णन एक सुनहले पंखों वाले कौवे के माध्यम से किया गया है। पुरा कस्मिंश्चित् ग्रामे एका निर्धना वृद्धा स्त्री न्यवसत्। पहले या प्राचीन काल में किसी गांव में एक निर्धन वृद्धा स्त्री रहती थी। तस्याः च एका दुहिता विनम्रा मनोहरा च आसीत्। तस्याः च एका और उसके एक विनम्रा मनोहरा दुहिता च आसीत् और उसके एक विनम्र और मनोहर पुत्री थी। एकदा माता स्थाल्यां तण्डुलान् निक्षिप्य पुत्रीम् आदिदेश। एक बार माँ थाली में तंडुलान, स्थाल्याम थाली में तंडुलान चावलों को निक्षिप्य डालकर पुत्रीम आदिदेश, पुत्री को आदेश दिया। सूर्यातपे तंडुलान खगेभ्यो रक्ष। सूर्यातपे धूप में तंडुलान चावलों को खगेभ्यो रक्ष पक्षियों से रक्षा करो। किंचित कालात् अनन्तरम् एको विचित्रः काकः समुड्डीय ताम उपाजगाम। किंचित कालात् अनन्तरम कुछ समय, किंचित कुछ कालात् समय, अनंतरम बाद, कुछ समय बाद, एको विचित्रः काकः एक अद्भुत कौवा समुड्डीय उड़कर ताम उपाजगाम उसके पास आया। नैतादृशः स्वर्णपक्षो रजतचञ्चुः Swarnkakah तया पूर्वं दृष्टः। न एतादृशः इस तरह का स्वर्ण पक्षो सोने के पंख, रजत चंचु, रजत मीन्स चांदी, चंचु मीन्स चोंच, चांदी की जैसी चोंच वाला, स्वर्ण काकः सोने का कौवा, सुनहला कौवा, तया उसके द्वारा पूर्वम दृष्टः पहले देखा गया। तो ना पूर्वम दृष्टा पहले नहीं देखा गया। सोने के पंख, चांदी की चोंच वाला ऐसा स्वर्ण कौवा उसके द्वारा पहले नहीं देखा गया। तम तंडुलान खादंतम हसंतम च विलोक्य बालिका रोदितुम आरब्धा। तम तम मीन्स उसको, तंडुलान खादंतम चावल, चावलों को खाते हुए, हसंतम च विलोक्य और हंसते हुए देखकर बालिका लड़की रोदितुम आरब्धा रोना आरंभ कर दी। तम निवारयन्ती सा प्रार्थयत, तम उसको निवारयन्ती रोकती हुई, सा प्रार्थयत वह बोली प्रार्थना की, तंडुलान मा भक्षे चावलों को मत खाओ। मदीया माता अतीव निर्धना वर्तते, मदीया माता मेरी माँ, अतीव बहुत, निर्धना वर्तते गरीब हैं। स्वर्ण पक्षः काकः प्रोवाच, सोने के पंख वाले कौवे ने प्रोवाच कहा, माँ शुचः, शुचः मीन्स दुख, माँ मतलब मत करो, दुख मत करो। सूर्योदयात् प्राग ग्रामात् बहि पिप्पल वृक्ष मनु त्वया आगंतव्यम। सूर्योदयात् प्राक सूर्योदय से पहले, ग्रामात् बहि गांव से बाहर, पिप्पल वृक्ष मनु पीपल के वृक्ष के मनु पीछे, त्वया तुम्हारे द्वारा, आगंतव्यम आना चाहिए। सूर्योदयात् प्राग सूर्योदय से पहले, ग्रामात् बहि गांव से बाहर, पिप्पल वृक्ष मनु पीपल के पेड़ के पीछे, त्वया आगंतव्यम तुम्हारे द्वारा आना चाहिए या तुम आना। अहम तुभ्यम तंडुल मूल्यम दास्यामि, अहम मैं तुभ्यम तुम्हें तंडुल मूल्यम चावलों का मूल्य दास्यामि दूंगा। प्रहर्षिता बालिका निद्राम अपि न लेभे। प्रहर्षिता प्रसन्न बालिका बालिका निद्राम अपि न लेभे सो भी नहीं पाई। तो खुशी से बालिका या खुश बालिका सो भी नहीं पाई। सूर्योदयात् पूर्वम एव सा तत्र उपस्थिता। सूर्योदयात् पूर्वम एव सूर्योदय से पहले ही सा तत्र उपस्थिता वह वहां उपस्थित हो गई। वृक्षस्य उपरि विलोक्य सा च आश्चर्यचकिता संजाता। वृक्षस्य उपरि विलोक्य सा, सा मीन्स वह, वृक्षस्य उपरि पेड़ के ऊपर, विलोक्य देखकर, च आश्चर्यचकिता संजाता आश्चर्यचकित संजाता हो गई। वृक्ष के ऊपर देखकर वह आश्चर्यचकित हो गई। यत् तत्र, यत् मीन्स की, तत्र मीन्स वहां, स्वर्णमय प्रसादो वर्तते। प्रासादो, प्रसाद नहीं, प्रासादो वर्तते। प्रासाद मीन्स होता है महल। यत् तत्र स्वर्णमय प्रासादो वर्तते, यत् मीन्स की, तत्र मीन्स वहां, स्वर्णमय सोने का महल है। वृक्ष के ऊपर देखकर वह आश्चर्यचकित हो गई कि वहां सोने का महल है। यदा काकः शयित्वा प्रबुद्धः तदा तेन स्वर्णगवाक्षात् कथितं हम हो बाले त्वम् आगता। यदा काकः शयित्वा प्रबुद्धः, यदा मीन्स जब, काकः कौवा, शयित्वा सोकर, प्रबुद्धः उठा या जागा, तदा तब, तेन उसके द्वारा, स्वर्ण गवाक्षात कथितम सोने की, स्वर्ण मीन्स सोने की, गवाक्षात, गवाक्षात मीन्स होता है खिड़की, सोने की खिड़की से कथितम कहा गया, हम हो बाले हे बालिका, तुम आगता तुम आ गई, तिष्ठ रुको, अहम त्वत्कृते सोपानम अवतारयामि। तिष्ठ रुको, अहम मैं, त्वत्कृते तुम्हारे लिए, सोपानम, सोपान मीन्स सीढ़ी, सोपानम अवतारयामि उतारता हूँ।
तत्कथय स्वर्णमयं रजतमयम् उत ताम्रमयं वा। तत्कथय तो कहो, वो पूछता है तत्कथय तो कहो, स्वर्णमयम रजतमयम युत, रजतमयम उत सोने की, रजतमय मतलब चांदी की, ताम्रमयम वा अथवा तांबे की। वो पूछता है तो कहो स्वर्ण युक्त, रजत युक्त या तांबे वाली। कन्या प्रावोचत, कन्या ने प्रावोचत उत्तर दिया। अहम निर्धन मातुः दुहितास्मि। अहम मैं निर्धन गरीब मातु माँ की दुहितास्मि, दुहिता मीन्स पुत्री हूँ, मैं गरीब माँ की पुत्री हूँ। ताम्र सोपाननेन एव आगमिष्यामि, ताम्र सोपानेन एव आगमिष्यामि, तांबे की सीढ़ी से ही आऊंगी। परम स्वर्ण सोपानेन सा स्वर्ण भवनम आससाद, परंतु सोने की सीढ़ी से वह महल पहुंची। चिरकालम भवने चित्त विचित्र चित्र विचित्र वस्तूनि संजितानि दृष्ट्वा सा विस्मयं गता। चिरकालम भवने बहुत समय तक भवन में चित्र विचित्र वस्तूनि सज्जितानि दृष्ट्वा विचित्र वस्तुएं सजी हुई देखकर सा विस्मयं गता, वह चकित हो गई। शांताम ताम विलोक्य काकः प्राह। शांताम, शांताम मीन्स थकी हुई, ताम उसको, थकी हुई उसको विलोक के देखकर काकः प्राह, कौवा बोला, पूर्वं लघु प्रातराशः क्रियताम। पूर्वं, पूर्वं मीन्स पहले, लघु प्रातराशः, लघु प्रातराशः मीन्स नाश्ता, पहले नाश्ता क्रियताम करिए। वद बोलो, त्वं स्वर्णस्थाल्यां भोजनं करिष्यसि, तुम सोने की थाली में भोजन करोगी। किं वा रजत स्थाल्यां युत, या चांदी की थाली में, ताम्रस्थाल्याम अथवा तांबे की थाली में।
बालिका व्याजहार, लड़की बोली, बालिका ने कहा, ताम्रस्थाल्याम एव अहम निर्धना भोजनम करिष्यामि। तांबे की थाली में ही मैं गरीब भोजन करूंगी। तदा सा कन्या च आश्चर्यचकिता संजाता। तब वह कन्या आश्चर्यचकित हो गई। यदा जब स्वर्णकाकेन सुनहले कौवे के द्वारा स्वर्णस्थाल्याम भोजनम परिवेशितम, सोने की थाली में भोजन परोसा गया, तब वह कन्या आश्चर्यचकित हो जाती है या हो गई जब सुनहले कौवे के द्वारा सोने की थाली में भोजन परोसा गया। नैतादृक् स्वादु भोजनम अद्यावधि बालिका खादितवती। नैतादृक् स्वादु इतना स्वादिष्ट, इस तरह के स्वाद वाला भोजनम भोजन अद्यावधि बालिका आज तक बालिका ने खादितवती ना खादितवती नहीं खाया था। काको ब्रूते कौवा बोला, बालिके हे बालिका, अहम इच्छामि यत् त्वं सर्वदा च अत्रैव तिष्ठ परं तव माता वर्तते च एकाकिनी। अहम इच्छामि मैं चाहता हूँ यत् कि त्वं तुम सर्वदा हमेशा च अत्र एव यहीं तिष्ठ रहो ठहरो परम लेकिन तव माता तुम्हारी माँ वर्तते च एकाकिनी परंतु तुम्हारी माता अकेली है। त्वं शीघ्रम एव स्वगृहं गच्छ, तुम शीघ्र ही स्वगृहं गच्छ अपने घर जाओ। इति उक्त्वा काकः कक्षाभ्यन्तरात् त्रिस्रो मंजूषा निस्सार्य तां प्रत्यवदत्। इति उक्त्वा काकः ऐसा कहकर कौवा, ऐसा कहकर कौवा कक्षाभि अनंतर कमरे के अंदर से त्रिशो मंजूषा तीन मंजूषा पेटी या डिब्बा। निस्सार्य ताम प्रत्यवदत, निकाल कर उससे बोला। ऐसा कहकर कौवा कमरे के अंदर से तीन पेटी निकाल कर ताम प्रत्यवदत उससे बोला, बालिके, बालिका, यथेच्छम गृहाण मंजूषाम एकाम। यथेच्छम गृहाण इच्छानुसार ग्रहण करो, स्वीकार करो। मंजूषाम एकाम एक डिब्बा, इच्छा के अनुसार एक डिब्बा ले लो। लघुतमाम मंजूषाम प्रगृह्य बालिकया कथितम इयं देव मदीय तण्डुलानां मूल्यम। लघुतमाम मंजूषाम प्रगृह्य, छोटी, सबसे छोटी पेटी या सबसे छोटे डिब्बे को प्रगृह्य लेकर बालिकया कथितम, बालिका ने कहा, इयम देव ये दो, मदीय तंडुलानां मूल्यम, इतना ही मेरे चावलों का मूल्य है या यही मेरे चावलों का मूल्य है। गृहम आगत्य तया मंजूषा समुद्घाटिता, घर आकर उसके द्वारा डिब्बा खोला गया। तस्याम महार्हाणि हीरकाणि विलोक्य सा प्रहर्षिता। तस्याम महार्हाणि उसमें बहुमूल्य हीरकाणी हीरे विलोक के देखकर सा प्रहर्षिता वह खुश हुई। तद्दिनात् धनिका च संजाता, इसमें संधि विच्छेद करेंगे। तद्दिनात् तत्दिनात् धनिका च संजाता, और उस दिन से अमीर हो गई। तस्मिन् एव ग्रामे एका अपरा लुब्धा वृद्धा न्यवसत्। उसी गांव में एक दूसरी लोभी वृद्धा न्यवसत् बूढ़ी बुढ़िया रहती थी। तस्या अपि एका पुत्री आसीत्, उसके भी एक पुत्री थी। ईर्ष्यया सा तस्य स्वर्णकाकस्य रहस्यम अभिज्ञातवती।
ईर्ष्या से उसने उसके सोने के कौवे का रहस्य जान लिया। सूर्यातपे तंडुलान निक्षिप्य तयापि स्वसुता रक्षार्थम नियुक्ता। सूर्यातपे सूर्य की धूप में तंडुलान निक्षिप्य चावलों को रखकर तया अपि उसके द्वारा भी स्वसुता रक्षार्थम अपनी पुत्री को रक्षा के लिए नियुक्ता, नियुक्त की, किया। तथैव स्वर्णपक्षः काकः तण्डुलान् भक्षयन् ताम अपि तत्रैव अकारयत्। तथैव वैसे ही स्वर्णपक्षः काकः सोने के पंखों वाले कौवे ने तंडुलान भक्षयन चावलों को खाते हुए ताम अपि तत्रैव अकारयत, उसको भी वहीं बुलाया। प्रातः तत्र गत्वा सा काकम निर्भत्सय निर्भत्सयन्ती प्रावोचत। सुबह वहां जाकर वह कौवे की निंदा करती हुई, निर्भत्सयंती निंदा करती हुई बोली, भो नीच काक, हे नीच कौवे, अहम आगता, मैं आ गई, मह्यम तंडुल मूल्यम प्रयच्छ, मुझे चावलों का मूल्य दो। काकः अब्रवीत, कौवा बोला, अहम त्वत्कृते सोपानम उत्तारयामि, मैं तुम्हारे लिए सीढ़ी उतारता हूँ। तत्कथय, तो कहिए, स्वर्णमयम रजतमयम ताम्रमयम वा, तो कहिए सोने की, चांदी की अथवा तांबे की। गर्वितया बालिकया प्रोक्तम, गर्वितया घमंडी, बालिकया लड़की ने, प्रोक्तम या लड़की द्वारा बोला गया। स्वर्णमयेन सोपानेन अहम आगच्छामि, सोने वाली सीढ़ी से ही मैं आगच्छामि आती हूँ। परम स्वर्णकाकः तत्कृते ताम्रमयं सोपानम एव प्रायच्छत, परंतु कौवे ने, स्वर्णकाकः सुनहले कौवे ने, तत्कृते उसके लिए ताम्रमयं सोपानम एव प्रायच्छत, तांबे वाली सीढ़ी ही दिया। स्वर्णकाकः ताम भोजनम अपि ताम्रभाजने ह्यकारयत्।
स्वर्ण काकः सुनहला कौवा या सोने का कौवा, ताम उसको भोजनम अपि भोजन भी ताम्रभाजने हकारयत तांबे के बर्तन में ही करवाया। प्रतिनिवृत्ति काले स्वर्णकाकेन कक्षाभ्यनन कक्षाभ्यन्तरात् तिस्रो मञ्जूषाः तत्पुरः समुत्क्षिप्ताः। प्रतिनिवृत्त काले लौटते समय स्वर्णकाकेन सुनहले कौवे के द्वारा कक्षाभ्यंतरा कमरे के अंदर से तिस्रः मन तिस्रो मंजूषाः तीन डिब्बे तत्पुरः समुत्क्षिप्ताः उसके सामने रखा गया। लोभविष्टा सा बृहत्तमा मंजूषाः गृहीतवती। लोभाविष्टा सा लालची वह बृहत्तमा मंजूषाः गृहीतवती। सबसे बड़े डिब्बे को गृहीतवती ले ली। गृहम आगत्य सा तर्षिता यावत् मंजूषाम उद्घाटयति। घर आकर गृहम आगत्य घर आकर सा वह तर्षिता व्याकुल होकर यावत जैसे ही मंजूषाम उद्घाटयति डिब्बे को खोलती है, तावत तस्याः तस्याम भीषणः कृश सर्पो विलोकितः। तावत तस्याम तो उसमें तब तस्याम उसमें भीषणः कृष्ण सर्पो भयंकर काला सांप विलोकिता देखती है। लुब्धया बालिकया लालची बालिका के द्वारा लोभस्य फलम प्राप्तम लालच का फल प्राप्त किया गया। तदनंतरम सा लोभम पर्यत्यजत। तदनंतरम उसके बाद सा वह लोभम पर्यत्यजत लोभ लालच त्याग दिया। उसके बाद उसने लोभ छोड़ दिया।